जिंदगी की राहों में रंज गम के मेले हैं, भीड़ है कयामत की, भीड़ है कयामत की, और हम अकेले हैं, और हम अकेले हैं, और हम अकेले हैं। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Alpha study में दोस्तों। और दोस्तों आज हम लेकर आए हैं दोस्तों RRB GROUP D के लिए काफ़ी धांसू बैच दोस्तों। और <clears throat> दोस्तों बात करेंगे दोस्तों किसी भी क्वेश्चन को ऑप्शन से उड़ा देने का दोस्तों, ठीक है दोस्तों। आइए दोस्तों देर ना करते हुए आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर दोस्तों, कहता है कि दो अंकों वाली एक संख्या उनके अंकों के योग से गुना करने पर 405 मिलता है, जबकि अंकों के स्थिति अदला बदला करने पर नई संख्या में गुना करने पर 486 प्राप्त होता है, तो संख्या ज्ञात करें दोस्तों। किसी भी क्वेश्चन को ऑप्शन से उड़ाएंगे दोस्तों, क्या बोले दोस्तों, किसी भी क्वेश्चन को ऑप्शन से उड़ा देंगे दोस्तों। जैसे देखिए पहला इसको ऑप्शन लिख देते हैं दोस्तों, पहला इसका ऑप्शन है इक्यासी, दूसरा इसका ऑप्शन है 45 और तीसरा इसका ऑप्शन है 36 और चौथा ऑप्शन है इनमें कोई नहीं, नन। ठीक है, अब जरा ध्यान देंगे दोस्तों कैसे इस क्वेश्चन को बनाएंगे। आप पहले ऑप्शन लिख दिए, उसके बाद क्वेश्चन को पढ़िए कि दो अंकों वाली संख्या अंकों के योग से गुना करने पर 405 मिलता है। तो पहला जो संख्या है वह हमारा संख्या इक्यासी है। इक्यासी, इक्यासी को अंकों के योग से गुना कीजिए 9 से, तो 9 से गुना कीजिएगा तो 9 हो गया, नौ अठे बहत्तर, चार सौ पाँच मिला, 405 नहीं मिला। तो दोस्तों पहला ऑप्शन हमारा क्या हो गया, गलत हो गया दोस्तों। अब देखिए दूसरा ऑप्शन की बात करते हैं तो 45 है और 45 में अंकों का योग कितना होता है, पाँच और चार नौ, नौ से गुना करेंगे नौ पच्चे पैंतालीस का पाँच हाथ में चार, नौ चौका छत्तीस, चार चालीस, क्या हो गया 405। तो कहा ना कि अंकों के योग से गुना करने पर 405 मिलता है, और जबकि अंकों की स्थिति अदल बदल करने पर बनी संख्या नई संख्या में गुना करने पर प्राप्त, अ, 486 प्राप्त होता है। अब देखिए दोस्तों इसका स्थिति बदल दीजिए, यानी 45 था ना तो उसका स्थिति बदलेगा तो 54 होगा। अब इसके अंकों के योग से गुना कीजिए, नौ चौका छत्तीस का छः हाथ में तीन, नौ पचे पैंतालीस का तीन क्या होता है अड़तालीस, चार सौ छियासी हुआ। तो पहला परीक्षा में भी पास हो गया, दूसरा परीक्षा में भी पास हो गया दोस्तों। आप सुनिएगा, दोनों परीक्षा में जो पास हो गया दोस्तों वही आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर एक आपका परम सत्य आंसर है दोस्तों। अगर आप ग्रुप डी का तैयारी कर रहे हैं दोस्तों तो आप संख्या श्रेणी यानी संख्या श्रेणी से इस टाइप का क्वेश्चन एकदम नोट कर लीजिए दोस्तों, पूछता ही पूछता है। आप अपना एक नंबर फिक्स कर लीजिए अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों। इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देख लीजिए दोस्तों, आपका एक नंबर ग्रुप डी में आना आना एकदम फिक्स हो गया दोस्तों। आइए दोस्तों अब इस क्वेश्चन को इरेज करते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे और हर एक क्वेश्चन वही लेकर आए हैं जो काफी बेहतरीन है दोस्तों, और एक ही प्रकार का पांच सात क्वेश्चन इसलिए लेकर आते हैं दोस्तों ताकि आप आसानी के साथ अगर आप एग्जामिनेशन में जाएं दोस्तों तो आसानी के साथ बना ले दोस्तों। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर दोस्तों। पहले इसका ऑप्शन लिख लेते हैं। पहला ऑप्शन इसका क्या है? पहला ऑप्शन इसका है 121, दूसरा ऑप्शन इसका है, दूसरा है 231 और तीसरा ऑप्शन इसका है पाँच सौ इकसठ और चौथा ऑप्शन इसका है चार सौ इक्यावन। अब इस प्रश्न को पढ़िए। कहा तीन अंकों की संख्या अंकों का योग ग्यारह से भाज्य है, यानी ग्यारह से भाग लग जाता है। चलिए ठीक है, अब ग्यारह से भाज तो इहो है और ग्यारह से भाज ग्यारह दूना बाईस ई नहीं है, तो भाई दूसरा क्या हो गया हमारा गलत हो गया। फिर ग्यारह पचे पचपन ग्यारह इहो भाज है, ग्यारह चौका चौवालीस इहो भाज है। अब तीन गो तो हमारा भाज्य है। अब कहा क्या कि इकाई स्थान के अंक एक है, भैया सबके इकाई स्थान पर अंक एक है, तो इससे हम इसको नहीं टारगेट कर सकते कि कौन सही होगा। अब आगे पढ़िए, वह संख्या उन संख्या को उलट देने पर बनने वाली संख्या से दो सौ संतानवे अधिक हो रहा है। अधिक, अच्छा एक सौ इक्कीस को उलटिएगा, एक सौ इक्कीस को उलटिएगा तो एक सौ इक्कीस होगा, तो दो सौ संतानवे अधिक कहियो होगा नहीं होगा, तो दूसरा गलत हो गया। अब देखिए तीसरा नंबर की बात करते हैं, तीसरा नंबर <clears throat> ऑप्शन की बात करते हैं पाँच सौ इकसठ। अब पाँच सौ इकसठ को अगर उल्टेंगे तो एक छः पाँच हो जाएगा और इसको घटाइएगा तो ग्यारह में से छः, हमको कहता है दो सौ संतानवे अधिक, तो यहाँ पर तो छः आ रहा है, तो इहो कहियो अधिक नहीं होगा। अब देख लीजिए कि तीन गो हमारा गलत हो, तो चौथा तो राइट आंसर है ये है। आप इसको देख भी सकते हैं, चार सौ इक्यावन में से एक पाँच चार घटाइए तो कितना हो जाता है ग्यारह में से सात, और ये हो जाएगा आपका <clears throat> नौ, और ये हो जाएगा आपका दो सौ संतानवे। तो option number D is right answer दोस्तों। तो चौथा नंबर क्वेश्चन है ना, इसका चौथा सॉरी चौथा नंबर ऑप्शन इसका परम सत्य आंसर है दोस्तों। हम ऑप्शन से उड़ा देते हैं दोस्तों, बड़े से बड़े क्वेश्चनों को विद इन सेकेंड में बना देते हैं दोस्तों, क्योंकि आप देख रहे हैं दोस्तों Alpha study दोस्तों, और यहाँ मिलेगा आपका काफ़ी बेहतरीन से बेहतरीन दोस्तों ट्रिक दोस्तों। आइए दोस्तों अब इस क्वेश्चन को इरेज करते हैं और नेक्स्ट के स्क्रीन पर दोस्तों पहले ऑप्शन लिख देते हैं, उसके बाद बात करते हैं दोस्तों। पहला ऑप्शन आपका क्या है? पहला ऑप्शन आपका चौवन, दूसरा ऑप्शन आपके पास है पैंतालीस, और तीसरा ऑप्शन क्या है आपके पास तिरसठ, और चौथा ऑप्शन आपके पास क्या है नन। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिएगा दोस्तों, क्वेश्चन में क्या कहा कि दो अंकों की संख्या अंकों का योग नौ है, तो सभी संख्या के अंकों का योग नौ है। चौवन को भी जोड़िएगा तो पाँच चार नौ, पैंतालीस को भी नौ और तिरसठ को भी नौ। अगर अगर संख्या के अंकों को स्थिति बदल दिया जाए तो नई संख्या मूल संख्या से नौ अधिक होती है। देखिए इसमें मूल संख्या कितना है, मूल संख्या चौवन है, मूल संख्या क्या है चौवन है, और इसको स्थिति बदलिएगा तो क्या हो जाएगा पैंतालीस। तो नई संख्या मूल संख्या से नौ अधिक आया नहीं आया, नौ क्या आया कम ही आया, तो पहला हमारा क्या हो गया गलत हो गया। अब दूसरा ऑप्शन देखिए पैंतालीस, पैंतालीस को जैसे ही बदलिएगा तो क्या हो जाएगा चौवन। अब नई संख्या जो है हमारा चौवन है, अब मूल संख्या हमारा क्या है पैंतालीस है, मूल संख्या क्या है मेरा पैंतालीस है, क्योंकि मूल संख्या हमारे पास पैंतालीस है और नया संख्या चौवन है और नौ अधिक भी है, तो इसीलिए हमारा ऑप्शन नंबर टू परम सत्य आंसर हो गया दोस्तों। तो आसानी के साथ उड़ा देते हैं दोस्तों ऐसे क्वेश्चनों को दोस्तों, विद इन सेकेंड में बना देते हैं दोस्तों। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे और हर एक क्वेश्चन वही लेकर आए हैं दोस्तों जो बार बार एग्जामिनेशन में पूछा गया दोस्तों। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर दोस्तों। कहता है पहले ऑप्शन को लिख देते हैं। पहला ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन है हमारे पास 813, दूसरा ऑप्शन हमारे पास है तीन सौ उनचास और तीसरा ऑप्शन हमारे पास है छः सौ तिरसठ और चौथा ऑप्शन हमारे पास है नन। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अब क्वेश्चन की ओर पढ़ते हैं। कहता है कि एबीसी तीन अंकों वाली संख्या है, ठीक है, एबीसी तीन अंकों वाली संख्या है, A square plus B square plus C square बराबर चौहत्तर है। ए स्क्वायर क्या है, A square plus B square plus C square बराबर सेवेंटी फोर है। अच्छा, अब कहता है कि ए इकाई एवं दहाई के अंकों के योग का दोगुना है। ए इकाई एवं दहाई के अंकों का योग का क्या है, दुगुना है। तो ए जो है इकाई एवं दहाई के अंकों का योग, पहला ऑप्शन को हम इस पर टेकअप करते हैं। पहला ऑप्शन है 813, अब इकाई एवं दहाई के अंक का योग कितना होगा, एक प्लस तीन क्या होगा, चार, और चार का दुगुना है आठ। चलिए इस बात को तो सही, मतलब पूरा क्वेश्चन जो है ना, जो बोल रहा है उस पर फिट बैठ रहा है। कहा क्या कि ए इकाई एवं दहाई के अंकों का योग का दुगुना है, इकाई एवं दहाई के अंकों का योग का दुगुना है ए, ठीक है, क्योंकि ये है आपका इकाई दहाई सैकड़ा अंक ए। अब देखिए आप क्या कहा, अंकों को अदला बदला किया जाए तो प्राप्त संख्या का अंतर जो है ना चार सौ पंचानवे हो जा रहा है। अब देखिए अंकों के अदला बदला करते हैं तो अंकों के अदला बदला करते हैं तो ये आठ सौ क्या है हमारे पास तेरह, और इसको पलटिएगा तो तीन एक आठ होगा, और घटाइएगा तो तेरह में से आठ गया पाँच हुआ, और ये हो गया आपका दस में से एक गया नौ हुआ, और ये हो जाएगा आपका सात, सात में से तीन गया तो चार, चार सौ पंचानवे भी आपका आ गया। तो ऑप्शन नंबर एक इसका क्या हो गया, परम सत्य आंसर हो गया दोस्तों। आसानी के साथ उड़ा देते हैं ऐसे क्वेश्चनों को दोस्तों, विद इन सेकेंड में बना देते हैं दोस्तों। दोस्तों वैल्यू रखकर, मान रखकर दोस्तों ऑप्शन से ही क्वेश्चनों को बना देना है दोस्तों, क्योंकि एग्जामिनेशन क्या होता है रे भाई, टाइम टेकन होता है दोस्तों। अगर आप एग्जामिनेशन को टाइम टेकन अगर आप नहीं कर पा रहे हैं दोस्तों तो बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है दोस्तों। आइए दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर दोस्तों। पहले ऑप्शन को लिख देते हैं दोस्तों। पहला ऑप्शन है इसका चौंतीस, पहला ऑप्शन इसका क्या है चौंतीस, दूसरा ऑप्शन है इसका, दूसरा ऑप्शन है आपका इकसठ, तीसरा ऑप्शन है इसका पच्चीस, और चौथा ऑप्शन इसका है सोलह, और पांचवा भी ऑप्शन इसका दिया हुआ है बावन। अब क्वेश्चन को पढ़ते हैं। अब क्वेश्चन को पढ़ते हैं कि दो अंकों की संख्या अंकों का योग सात है। अब देखिए दोस्तों इसका अंकों का योग कितना है, चार और तीन सात, छः एक सात, पाँच और दो सात, छः एक सात, पाँच और दो सात। तो पहला फर्स्ट, फर्स्ट जो क्वेश्चन पढ़ते हैं उसमें सभी आदमी फिट बैठ रहे हैं। यदि अंकों को पलट दिया जाए तो नई संख्या में तीन जोड़ने से मूल संख्या की चार गुनी हो जाती है। अंकों के अंक पलट दिया जाए तो पहला चौंतीस को पलटिएगा तो कितना होगा तैतालीस, ठीक है।
और उसमें तीन जोड़िएगा तो छियालीस हुआ ना। कहा क्या, अंकों के अंक पलट दिया जाए तो नई संख्या में तीन जोड़ने पर मूल संख्या का चार गुना हुआ। मूल संख्या चौंतीस का छियालीस चार गुना है नहीं है, तो पहला ऑप्शन हमारा क्या हो गया, गलत हो गया। आइए अब इत्मीनान से जानते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पर, अगला ऑप्शन पर। अब देखिए यहां इकसठ है, इकसठ को पलटिएगा तो क्या होगा, सोलह। सोलह में तीन जोड़िएगा तो कितना होगा, सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस जो है, ठीक है, यह आपका इकसठ का कितना गुना कहता है, चार गुना है, नहीं है, तो दूसरा ऑप्शन भी क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। आइए तीसरा नंबर को, तीसरा नंबर ऑप्शन देखते हैं। कहता है पच्चीस, अब पच्चीस को पलटते हैं तो क्या होता है, बावन, बावन में तीन जोड़ते हैं तो क्या होता है, पचपन, पच्चीस का तीन गुना है, नहीं। चलिए ये भी आपका क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। आइए चौथा नंबर ऑप्शन देखते हैं। चौथा नंबर आप, आपका ऑप्शन क्या है, सोलह, तो सोलह का पलटिएगा तो इकसठ, इकसठ में तीन जोड़िएगा तो चौंसठ, और चौंसठ, चौंसठ किसका है, सोलह मूल संख्या का क्या है, चार गुना है, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो इस तरह से आप एग्जामिनेशन में ऐसे क्वेश्चनों को इस तरह से उड़ाई उड़ाइएगा दोस्तों, अगर आप ग्रुप डी का एग्जामिनेशन देने गए हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आपको ग्रुप डी में क्वालिफाई करना है दोस्तों तो आपको टाइम टेकन और फास्ट आपको बनना पड़ेगा दोस्तों। तो आसानी के साथ आप बनाइए और एक्यूरेसी आपका एकदम सही होना चाहिए। सब चीज़ डिपेंड आपको एक्यूरेसी पर करता है दोस्तों कि आप कितना स्पीड में किसी क्वेश्चन को टेकअप करते हैं दोस्तों। आपको प्रश्न बनाने भी आना चाहिए, आपको प्रश्न किस तरह से छोड़ा जाए वो भी आना चाहिए दोस्तों। ऐसा नहीं कि आप क्वेश्चन बनाने गए हैं और पहला ऑप्शन आपको पहला क्वेश्चन नहीं बनना, उसी में लगे हुए हैं चार दिन तक, पता चला कि टाइम आपका खत्म हो गया, उसी को तो एग्जामिनेशन कहते हैं दोस्तों। आइए दोस्तों, कहता है कि दो संख्याओं का गुणनफल 336 है और इसके, इसके योग उनके अंतर से 28 अधिक है। दोस्तों पहले ऑप्शन लिखते हैं क्योंकि हम वैल्यू पुट मेथड बना रहे हैं दोस्तों, हर एक क्वेश्चन को ऑप्शन से उड़ा रहे हैं दोस्तों। पहला ऑप्शन है इसका 42 और 8, दूसरा ऑप्शन इसका क्या है, दूसरा ऑप्शन है 24 और क्या चीज 14, और तीसरा ऑप्शन है, तीसरा ऑप्शन है दोस्तों इक्कीस और सोलह, ठीक है, और चौथा ऑप्शन है दोस्तों अड़तालीस और क्या चीज सात। आइए दोस्तों अब देखिए आप क्वेश्चन को पढ़ते हैं। कहता है कि दो अंकों की संख्या अंकों का गुणनफल 336 है। अब पहला है हमारा कि 42 में अगर 8 से गुना करिएगा, आठ दूना सोलह, आठ चौका बत्तीस एक छत्तीस, बत्तीस एक तैंतीस, तो 336 तो हो रहा है अंकों का। उनके योग, योगफल एवं योगफल उनके अंतर से 28 अधिक है। योगफल उनके अंतर से क्या है, 28 अधिक है। तो योगफल करिएगा तो 42 में 8 जोड़िएगा तो होता है 50, और 42 में से 8 घटाइएगा, ठीक है, तो बयालीस में से आठ घटेगा तो बारह में से आठ गया चार, और ये हो जाएगा आपका तीन, चौंतीस। ठीक है, कितना? चौंतीस। अब इसका डिफरेंस आप देखिए तो डिफरेंस देखिएगा तो दस में से चार गया छः, और ये कितना हो गया आपका? चार में से चार में से तीन गया एक सोलह। तो ये आपका पहला ऑप्शन क्या हो गया? गलत हो गया दोस्तों। पहला ऑप्शन क्या हो गया? गलत हो गया दोस्तों। पहला ऑप्शन इसका वेरिफिकेशन इसको नहीं दे रहा है दोस्तों। या अब देखिए, अब दूसरा ऑप्शन की ओर चलते हैं। चौबीस, चौबीस में पहले चौदह से गुना करते हैं, चार चौका सोलह का छः हाथ में एक, चार दूना आठ एक नौ, और यहाँ हो जाएगा चार, यहाँ हो जाएगा दो। अब इसको जोड़िए, छः तीन तीन, ठीक है, तीन सौ छत्तीस तो आ गया। अब इसका योगफल करिए, चौबीस और चौदह को जोड़िएगा तो आठ तीन अड़तीस हुआ, ठीक है, और चौबीस में से चौदह को घटाइएगा तो क्या हो जाएगा? दस, और इसका डिफरेंस निकालिएगा तो सच में ट्वेंटी एट इसका डिफरेंस आ जा रहा है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर टू इसका क्या हो गया? परम सत्य आंसर हो गया दोस्तों। ऑप्शन नंबर टू जो है ना, इसके सभी परीक्षाओं में पास कर रहा है दोस्तों। इस क्वेश्चन के सभी कथन को अपने अंदर समावेश कर ले रहा है दोस्तों। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर इसका क्या, ऑप्शन नंबर इसका दो इसका परम सत्य आंसर है दोस्तों। आइए दोस्तों, आप देख सकते हैं दोस्तों कि क्वेश्चन सब पूछा हुआ क्वेश्चन ही, बार बार पूछा हुआ क्वेश्चन ही हम आपको लेकर आए हैं दोस्तों। आइए दोस्तों, इस मायावी ट्रिक के दुनिया में हम आपको पुनः एक बार पुनः आप लोगों को है ना <clears throat> आमंत्रित करते हैं दोस्तों। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर दोस्तों। पहले ऑप्शन लिख देते हैं। पहला ऑप्शन है 446। पहला ऑप्शन क्या है? 446। दूसरा ऑप्शन आपके पास है 421 और तीसरा ऑप्शन आपके पास है चार सौ बेरासी और चौथा ऑप्शन आपके पास है 842। आइए दोस्तों अब क्वेश्चन की ओर पढ़ते हैं। तीन अंकों की संख्या, अंकों का योग चौदह है, अंकों का योग चौदह है। अब अंकों का योग छः चार दस और चार चौदह, चार दो छः एक सात, इसका तो नहीं है भाई, तो ये हमारा इस पर कांटा लगा दीजिए। आठ चार बारह दो चौदह ही है, आठ चार बारह दो चौदह ही है। अब देखिए पहला परीक्षा में तो हमारा तीन ऑप्शन क्वालिफाई कर चुका है, लेकिन ऑप्शन नंबर टू डिस्क्वालीफाई हो गया दोस्तों, वो क्वालिफाई नहीं कर पाया दोस्तों। आइए दोस्तों, कहता क्या है कि दहाई इकाई से दुगुना है, दहाई इकाई से क्या है? दुगुना है, तो दहाई इकाई से दुगुना नहीं है तो गया।
दहाई है ना, दहाई जो है ना इकाई से क्या है, दुगुना है, दुगुना नहीं चरगुना है, तो गया। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर 800 क्या है, बयालीस, तो इकाई अंक ही है दो और दहाई अंक है चार और सैकड़ा अंक है क्या, आठ। तो देखिएगा दहाई जो है इकाई के दुगुना है कि नहीं है, बिल्कुल है। और कहता है सैकड़ा का चौथाई है, सैकड़ा का चौथाई है, यानी कहने का मतलब है इकाई जो है दो है और सैकड़ा आठ है, तो सैकड़ा का चौथाई तो हो ही गया, तो सही हो गया। तो ऑप्शन नंबर डी इसका परम सत्य आंसर हो जाएगा दोस्तों। बनाने की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों, कलम चलाने की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि आप देख रहे हैं दोस्तों Alpha study दोस्तों। और अगर आपको अच्छा लग रहा है दोस्तों वीडियो तो जरूर चैनल को लाइक से सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। पता है दोस्तों फालतू के चीज़ देखने से कोई फायदा नहीं दोस्तों, कहावत है money is no loss time is very loss दोस्तों। अगर आपके पास समय है दोस्तों तो आप किसी भी एजुकेशन चैनल को देखिए, अगर आप विद्यार्थी हैं तो दोस्तों, चाहे आप वही चीज़ को देखिए जो आपके लिए आवश्यकता है दोस्तों, नहीं तो रात के अकेले वाला मत देखिए दोस्तों। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। और सबसे पहले दोस्तों ऑप्शन को लिख देते हैं, उसके बाद क्वेश्चन को पढ़ेंगे। पहला ऑप्शन है इसका 38, दूसरा ऑप्शन है इसका, अ, 73 और तीसरा ऑप्शन है इसका, अ, 48 और चौथा ऑप्शन है दोस्तों 84 दोस्तों। आइए दोस्तों, कहता क्या है कि दो अंकों की संख्या, दो अंकों की संख्या, संख्या को प्रश्न बदलने पर प्राप्त संख्या का योग 110 होता है। ठीक है, अब देखिए पहले आप इसका देख लीजिए, 38 है और 38 को बदलिए तो 8 3, इसको जोड़िएगा तो कितना आ जाएगा, ग्यारह के एक हाथ में एक, एक सौ दस आ रहा है, नहीं आ रहा है, तो पहला ऑप्शन को काट दीजिए। पहला ऑप्शन को क्या करिए, काट दीजिए। पहला तो नहीं होगा रे भाई, पहला नहीं होगा। आइए दूसरा ऑप्शन की ओर चलते हैं, 73, इसको पलटिएगा तो थ्री सेवन, अब इसको जोड़िए, दस का जीरो हाथ में एक और सात तीन दस एक ग्यारह, हाँ चलिए ये तो हो गया। अब कहता है, अब कहता है तो संख्या ज्ञात कीजिए जबकि उनके अंतर चार हो। अब देखिए भैया कि सात में से तीन जाता है तो अंतर भी चार आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर दो को परम सत्य कर दीजिए दोस्तों। काहे कि दोस्तों ऑप्शन नंबर दो जो है ना, इसके सभी परीक्षा को क्या कर रहा है, पास कर रहा है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो जरूर चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। देखते रहिए Alpha study dash और thank you दोस्तों। कहते हैं दोस्तों कि खुदा का काम था बरकत ओ माँ करने लगी।
खुदा का काम था हिफाजत, वो माँ करने लगी दोस्तों। देखते ही देखते उसके आंखों के सामने कोई और परवरदिगार हो गया। देखते ही देखते उसके आंखों के सामने कोई और परवरदिगार हो गया दोस्तों। वो बहुत मायूस हुआ, वो बहुत मायूस हुआ, बहुत पछताया, क्योंकि माँ को बनाकर खुदा बेरोजगार हो गया दोस्तों। तो देखते रहिए Alpha study. That's all, thank you.